है फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माइ चैनल यह देखिए हम डोंगरगड पहुंच गए हैं यह जो पहाड दिख रहा है ना उसके उपर ही माता का मंदिर है माता बंबले सोरी देवी की मंदिर है तो हम उधर क्यों जा रहे हैं मैं बताऊंगी आगे आपको तो आप लोग माता मंदिर है बोलते हैं कि दोनों बेहने हैं और बड़ी माता का मंदिर जो है उपर है पाहड़ी के उपर और यह छोटी वाली माता के मंदिर जो है नीचे है लेकिन यह बंदिर जो है बहुत ही अच्छा कारीगरी की गई है बहुत सुन्दर लग रहा था और हम लोग जल वेसे मैं आजी के दिन क्यूं गई तो वैसे तो मैं उडिशा जब भी जाती थी ट्रेंड से तो ये मंदिर मुझे हमेसा दिखता था पाहाडी के उपर तो मैं उधर से दर्सन करके यसा कभी सोची नहीं थी कि यहां पर कभी आउंगी लेकिट मैं सुनी थी आसपास के लोगो और मुझे बोला गया था कि आपको थुड़ा रीस्क है तो मैं बहुठ डर गई थी और मुझे लगा था कि क्या होगा तो बहुत इंसर्स निती तो तभी मैं जल्दी भी निकल गई थी प्रिग्नेंसी के टाइम जल्दी अपने माय के में रहने के लिए तो तभी में जब जा करई और पूजा करके उसको दर्शन करंगी ओर पुजा करके उसको लेकर जाऊंगी। इसा मैंने मनत मांग ली थी। तो वह ही पूरा करनए के लिए दो सल लग गये। साची थोड़े बड़ी होई तब ही मैं उसको सेकेंड बड़े हे उसका तो मुझे लगा यह से ही मौका है दोस्तिन करने के लिए चुटी भी थी आज के दिन सभी को तो इसलिए हमने सोचा कि आज ही के दिन हम जाके दर्शन करते हैं और पूजा कर लेते उसके नाम से और देखिए यह थी मेरी जाने की वज्जा जो कि मैं बता रही हूं आपको और यह देखिए यह पूरा रास्ते में यह दुकाने हैं सारे हम जा रहे हैं अभी मंदिर के लिए मंदिर में जाने के लिए रोपवे का साहरा लेना पड़ता है अगर किसी को रोपवे में जाना है तो वो जा सकता है या तो जिसको भी पाहडी चड़के जिसको पाहँ मतलब स सेडियां चड़के जाना है 100ribl सेडियां है 1000 कितना तो सेडियां है valid य हम बच्चे को लेके नहीं चड़काते हैं इसलिए हमने रोप वे में बेट ने का सो्चे तो इसलिए Сब करना हैम झाले हैं ऑब ल यंट और नवरात्य के टाइम इधर बहुत भीड रहती है बहुत लोग आते हैं आज इतनी भीड भी नहीं थी अच्छे से उनने गए हम दर्स्तन भी अच्छे से किये यह देखिए हम बैड गए है रोपय में चलिए चलते हैं मां वमलेस्तवरीदेवी की मंदिर यह देखिए फ्रेंड्स हम जा रहे हैं और यहां पर देखिए बोटिंग एरिया है नीचे और हम धिरे-धिरे पाहडी के ऊपर जो है चड़ रहे हैं यह रोप के सारे और बहुत मतलब बहुत बढ़ी मतलब रोप थी और सोचिये यह मतलब छे जन का लाव है एक रोप के अं मतलब एक डबबे के अंदर छे लोग ही बैठ सकते उससे ज्यादा नहीं और पूरा सिस्टमेटिक है इनका एक जमत नंबरिंग किया गया है कोई ज्यादा लोड नहीं लेते कोई रिस्क नहीं है वो भी अच्छी बात है यह कि हम लग पहुंच गये मुझे बहुत डर लग जाही किनके मन्नर भी पूरी है हमारी आप लोग भी दर्सन कर लेजिए माता को यह देखिए और सबसे फेमस मंदिर में से यह भी एक मंदिर है और नवरात्र के टाइम में यहां पर पेर रखना भी मुश्किल होता है कि बहुत बीड रहती है मैंने सुना था कभी आई नहीं नवरात्र के टाइम और यह पुजा का जो सामान है वो चड़ा के फिर आ गए हम लोग यह देखिए यह पुरा हम नीचे आ रहे हैं दिरे दिरे करके देखिए पुरा यह लगा है चुन्नी जो भी चड़ा सकता है वो भी चड़ा सकते इधर और इधर देखिए हम खाना खाने आए हैं अभी एक होटेल पास में था तो सुबह से भूखे थे सभी लोग दर्सन के बाद हम लोग खाना खाने आए हैं यहां पर चले देखते हैं क्या मिलता है खाने में यह देखिए खाने की ठालिया है लग गई है जो ट्रे में लगा है खाना ज्यादा कुछ नहीं था जो भी था बहुत ही उपर में घड़ी हूं और नीचे पुरा पत्थर वत्थर है पहाड़े और नदियां भी है बहुत सारे छोटे-छोटे ने दिखते नहीं है उपर से और हम लोग नीचे जा रहे हैं अभी फिर से वही इसमें रोप वे में ही जाएंगे नीचे क्योंकि दोनों का टिकट कर और ले थे हमने देखें ऐसे नीचे जाता है उंडूप चलिए चलते हैं अभी बेट गए है हम और एक बीडियो थोड़ा यह अच्छा लगा हो तो लायक कर लिजेगा और सस्क्राइब कर लिके बेल आइकन को और में प्रेस्ट कर लिजेगा नेक्स्ट में और भी अच्छे वीडियो लाने की कुछिस कर रही हूं लेकिन ये वाला जो आज का जो दिन था बहुत अच्छा गया हमारा वोटिंग भी किये पूरा रात हो गए थी आते बेवी सान को बोली थी तो मेरे पास बेटा हो लेकिन को दूसरे वो उसके फ्रेंड लोग थे तो वो बेट गया था उधरी थैंक्स पो वाचिंग